तो hey guys, it's Sandhya and welcome to my channel Sandhya's Yummy World में। आज मैं बनाने वाली हूँ बच्चों के लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी बनने वाली रेसिपी है Matar Paratha, वो भी इंस्टेंट बनाने वाली हूँ। इसके लिए हमें मटर को उबालने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ एक कटोरी मटर ले लिया है। ये मार्केट में ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएगा। इसे हम मिक्सर जार में डाल देंगे। इसके साथ ही मैंने आठ से नौ कलियाँ लहसुन की ले ली हैं, दो हरी मिर्च ले ली है, जीरा ले लिया है आधा चम्मच, स्वादानुसार नमक डाल देना है इसके अंदर, थोड़ी सी हल्दी डाल देनी है आधा चम्मच। अपने अकॉर्डिंगली आप मसाले इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर लिया है, थोड़ी सी काली मिर्च ली है पाउडर, और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है। जो आप तीखा खाना पसंद करते हैं अपने बच्चे के लिए तो आप इसमें मिर्ची की मात्रा, जो हरी मिर्च है उसकी मात्रा अधिक कर सकते हैं। इसके बाद इन सारे मिक्सचर को हमें अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी गेहूँ का आटा लिया हुआ है और इसके अंदर जो हमने मटर का मिक्सचर बनाया था वो हम सारा का सारा इसमें ऐड कर देंगे। इसमें मैंने पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है क्योंकि ये ऑलरेडी इसमें पानी छोड़ता है, तो हमें सिर्फ इस मटर का यूज़ करना है। अगर आपको ज़रूरत पड़ेगी तभी हम पानी का यूज़ करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे क्योंकि आटे में नमक नहीं है, और इसे हम अच्छी तरह से एक अच्छी सा डो बना लेंगे इस तरह से। इसके अंदर पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। आप अपने अकॉर्डिंगली इसके अंदर पानी का ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। और ये देखिए हमारा डो बन के रेडी हो चुका है। अब इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बनाकर हमें इसका एक रोटी रोटी जो होती है ना, वैसी चपाती टाइप या रोटी टाइप बेल लेना है। बेलते वक्त हमें इसे धीरे धीरे ही बेलना है, जल्दी जल्दी नहीं बेलना है, नहीं तो ये फट जाएगी। इस तरह से हम इसे बारीक बेल लेंगे। इस तरह से इसकी देखिए थिकनेस आप देख पा रहे हैं। अब इसे जैसे हम रोट पराठा बनाते हैं उसी तरह से इसे सेकना है। तो यहाँ पे मैंने पैन गरम करने को रख दिया था और इसे हम गरम कर लेंगे। तवे गरम होते ही इसके ऊपर हम पराठे को डाल देंगे और इसे उलट पलट करके अच्छी तरह से सेकते रहना है। हल्का सा पराठा सेकने के बाद हम इसमें थोड़ा सा तेल लगा देंगे। पलट उलट पलट करते रहेंगे और तेल लगा देंगे। ये देखिए हमारा पराठा जो है एकदम रेडी हो चुका है खाने के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियोस और बनाती रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.